भोटा से कुछ दूरी पर अगार के पास सुबा के समीर दो गाड़ियों में जवरदस्ट टकर हो गई हाथसे में चार लोग गाइल होए जिनके हालत गंबीर बताई जा रही है ग्रामिलों और रहगीरों ने गाइलों को 108 एंबुलेंस की सहाइता से बोटा अस्पताल पहुँचाया टकर इतनी जवरदस्ट थी कि गाड़ियों के परकच्छे उठ गए दोनों गाड़ियां पूरी तरह से क्षतिग्रस्थ हो गई सुशना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और चानविन शुरू कर दी बोटा से कुछ दूरी पर अगार के पास सुबा के इसमें दो गाड़ियों में जवरदस्ट टकर हो गई हाथ से में चार लोग गाइल हुए हैं जिनकी हालत गंबीर बताई जा रही है ग्रामिलों और रहगीरों ने गाइलों को 108 एंबुलेंस की सहाइता से बोटा अस्पताल पहुँचाया टकर इतनी जवरदस्ट थी कि गाड़ियों के पर गच्छे उड़ गए दोनों गाड़िया पूरी तरह से ख्षति ग्रस्थ हो गई है सूचला मिलती ही पुलिस मौके पर पहुँची और चानविन शुरू कर दी जानकारी के अनुसार एक जीप बरसर से बोटा की तरफ आ रहे थी जिसकी बिपरित दिशा से आ रही कार के साथ जोड़दा टकर हो गई सड़क हाथसे में 26 परसी संतोष निवासी गंगलो तहसील जंडुता बिलासपूर 32 वर्षी मंजु देवी निवासी गंगलो तहसील जंडुता बिलासपूर और 32 वर्षी संजीप कुमार गामबो ढागर बरसाई तहसील हरोली उन्ना को गंबीर चोटे आई हैं गंबीर गायलों का भोटा अस्पितल में उपचार चल रहा है इसके अलावा अन्या गायलों को मामूली चोटे आई थी जिनका मौके पर ही प्रात्मिक उपचार कर दिया गया है